Hello friends, welcome back to my YouTube channel. तो आज मैं आपके लिए स्पेशली वीडियो लेके आया हूं। आज मैं आपको दूंगा मित्सुबिशी इलेक्ट्रिक क्वालिटी का वीडियो। यानी मित्सुबिशी एक माना जाना ब्रांड है, हैवी ब्रांड है। हैवी ब्रांड का मतलब है हैवी कूलिंग के साथ आता है और कूलिंग के मामले में बेस्ट माने जाता है। स्पेशली जो भी ढूंढने जाएगा, अगर मित्सुबिशी ढूंढने जा रहा है तो मित्सुबिशी के अलावा कोई भाई ac नहीं लेगा, बिकॉज वो ऑलरेडी यूजर्स है मित्सुबिशी के, इसलिए वो mitsubishi ac लेने आते हैं। अगर आप भी ac लेने जाते हो तो सबसे पहले ध्यान रखिए कि ac की वारंटी प्लस ac की सर्विस आपको इजीली तो मिलती है या नहीं मिलती है। अगर डीलर प्रोवाइड करता है तो mitsubishi ac आप ले सकते हैं, क्योंकि बिकॉज उसकी कूलिंग कैपेसिटी काफी बेटर होती है। तो डेमो स्टार्ट करूंगा मैं, mitsubishi ac का है, 1 टन का 5 स्टार है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिए। डेमो काफी यूजफुल रहेगी। मित्सुबिशी को तो वैसे बेचने की जरूरत नहीं पड़ती है, फिर भी मैं आज आपको जो डेमो दूंगा यूजफुल डेमो दूंगा। इसमें क्या-क्या पॉइंट आते हैं, इसमें पॉइंट बताने की भी जरूरत नहीं है, फिर भी जो बेसिक पॉइंट आते हैं वही मैं आपको बताऊंगा। छोटा सा डेमो रहेगा। तो क्या-क्या इसमें फीचर्स आते हैं, क्या इसके कूलिंग कैपेसिटी वगैरह है, ये मैं आपको पहले से ही नॉलेज में दे दूंगा। तो स्टार्ट करते हैं डेमो। सबसे पहले मॉडल को लेके डेमो स्टार्ट करते हैं। मॉडल जो है इसका जी आर तेरह V F dash D A one इसका मॉडल है, जो कि इंडोर यूनिट का मॉडल है। अगर मैं इसके आउटडोर यूनिट के मॉडल की बात करूं, एम यू जी जी आर तेरह V F dash D A one इसका आउटडोर यूनिट का कोड है।
कूलिंग कैपेसिटी की हम बात करेंगे तो कंपनी इसमें कूलिंग कैपेसिटी सैंतीस सौ वॉट देती है, क्योंकि ये वन टन का है और 5 स्टार है। नॉर्मली आपने सुना ही है कि किसी में पैंतीस सौ आता है, किसी में चौंतीस सौ आता है, किसी में ज्यादा से ज्यादा छत्तीस सौ या छत्तीस सौ पचास आता है, बट इसमें सैंतीस सौ वॉट कूलिंग कैपेसिटी आ रही है, यानी एक कंपेयर टू किसी भी ब्रांड के वन टन से डेढ़ टन के बराबर के करीब करीब इसकी कूलिंग कैपेसिटी है। यानी वन टन का ac अगर आप यूज करते हैं तो इसका जो स्टैंडर्ड रूम साइज होता है 110 स्क्वायर फीट होता है, बट इस ac को आप 130 स्क्वायर फीट तक भी यूज कर सकते हैं, क्योंकि इसकी कूलिंग कैपेसिटी काफी हायर है, पावरफुल है। ग्राउंड फ्लोर रहेगा तो ग्राउंड फ्लोर में तो आप इसको चाहे डेढ़ स्क्वायर फीट पे भी चलाएं तो आराम से चल जाएगा ये, क्योंकि हैवी इलेक्ट्रिसिटी है। अब हम बात करेंगे इसके I S E R की, तो इंडियन सीजनल I S E R है जो इसका 5.02 इंडियन सीजनल I S E R है, जो कि काफी हद तक कूलिंग की क्वालिटी को बेटर बनाता है, क्योंकि गवर्नमेंट इसकी I S E R देती है। बात करेंगे नॉइज लेवल की, तो नॉइज लेवल जो है इसका 19 डीबी, 24 डीबी, इकतीस, अड़तीस और तैंतालीस डीबी है। मैं इसलिए बता रहा हूं कि जब ये ac चलता है तो ये अपने स्पीड के हिसाब से चलता है, उसी इसके स्पीड के हिसाब से ही ये नॉइज लेवल दिया जाता है इसका। बात करेंगे CFM की, तो CFM जो है इसका 445 CFM है। 445 का मतलब हो गया कि जो रूम साइज है, रूम साइज के हिसाब से इसका 445 एयर थ्रो ये जाएगा, ये इसका बेनिफिट है। अब बात करेंगे कंप्रेसर की, तो कंपनी इसमें रोटरी कंप्रेसर देती है। ऑलमोस्ट सभी में अब रोटरी ही कंप्रेसर आता है, पहले वाले कंप्रेसर अब बंद हो चुके हैं। जैसे कि पहले आते थे रेसिपिटरी कंप्रेसर आता था, काफी सारे कंप्रेसर आते थे, वो सब चीज बंद हो चुके हैं। हैवी कंप्रेसर होते थे, पर ये लाइट वेट कंप्रेसर होता है, इजीली टू हर किसी के साथ वर्क कर जाता है, जो कि अप टू 52 डिग्री तक टेस्टेड है, यानी बावन डिग्री इसका ऑपरेटिंग रेंज है। वहां पे भी ये क्या होगा, वहां पे भी ये कट ऑफ नहीं लेगा। बात करेंगे इसके नेक्स्ट फीचर की, तो कंपनी इसमें ऑटो रीस्टार्ट का ऑप्शन देती है। ऑटो रीस्टार्ट कहाँ पे वर्क आता है? ऑटो रीस्टार्ट वहां पे वर्क आता है, मान लीजिए आपका ac चल रहा है, आपने लगा रखा है 16 डिग्री पे, आपका मनपसंद है कूलिंग वाला 16 डिग्री, और आपके घर पे लाइट अचानक चले जाए, फिर जब लाइट आएगी तो आपको क्या करना है, आप दोबारा से रिमोट उठाओगे और दोबारा से उसकी सेटिंग करोगे कि मेरे को 16 डिग्री पे लगाना है। बट यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे 16 डिग्री वो ऑटोमेटिकली ले लेता है ऑटो रिस्टार्ट के बाद, यानी जब लाइट आएगी तो वहीं टेम्परेचर स्टार्ट होगा जहां पे आपने लगाया होगा। यही ऑटो रिस्टार्ट का फायदा होता है। बात करते हैं जॉइंट लैप डीसी मोटर की। इसका जो मोटर होता है जॉइंट लैप के साथ होता है, मोटर ड्यूरेबल होता है, एक टाइप से बीएलडीसी मोटर बोलते हैं। Magnetic flux sine wave drive, इसका जो डिजाइन है वो साइन वेव डिजाइन बना रखा है, इस टाइप से बना रखा है जिस टाइप से कि एक टाइप से बाहरी डिजाइन है, क्योंकि ये ब्रांड भी बाहर का ही है ऑलमोस्ट।
जापानीज जर्मन ब्रांड जो होते हैं सब डिजाइन आपके अलग अलग बनते हैं, तो डिजाइन भी इसका काफ़ी प्यारा लुक में आता है। हीट, तो इसमें दो से तीन टाइप के फिल्टर आते हैं। इसमें फिल्टर आता है आपका एंटी मोल्ड फिल्टर आता है, माइक्रो पार्टिकल कैचलिन फिल्टर आता है, electrostatic anti allergen enzyme filter आता है, और इसका आता है ऑटो फैन, ये खैर वो फिल्टर में नहीं आता है, हाई डेंसिटी फिल्टर आता है। तो इसके तीन से चार टाइप के फिल्टर है जो कि वर्क करते हैं एक टाइप से रूम की एयर को प्यूरिफाई करने का, यानी एक टाइम से ये रूम की जो एयर है उसको ये प्यूरिफाई कर रहा है। नेक्स्ट फीचर की बात करेंगे तो ऑटो फैन स्पीड मोड, यानी इसका जो फैन है वो ऑटो स्पीड फैन मोड है, ये अपने हिसाब से वर्क करता है और अपने हिसाब से कूलिंग देता है रूम के अंदर। बात करेंगे नेक्स्ट फीचर की, तो vertical vane swing. Vertical vane swing का मतलब है कि ये स्विंग जो करता है इस टाइप से स्विंग करता है, यानी एक टाइप से 180 डिग्री मान सकते हैं वर्टिकल कूलिंग करता है, जिससे ये सामने बैठे वाले आदमी को भी प्रॉपरली कूलिंग देगा। ऑटो वैन, यानी ऑटो वैन का मतलब हो गया है कि जो इसकी कूलिंग होगी left right up and down होगी, यानी कूलिंग जब ये करेगा अप डाउन और लेफ्ट राइट के करीब करेगा, ये ऑटो वैन कूलिंग इसमें बोलते हैं। Fast cooling mode, fast cooling mode इसलिए बता रहा हूं मैं क्योंकि जब भी आप इसको ऑपरेट करोगे फास्ट मोड पे तो ये हाई स्पीड पे वर्क करेगा, जिसकी वजह से क्या होगा, जिसकी वजह से आपको इंस्टेंट कूलिंग मिलेगी कुछ सेकंडों के अंदर ही। इंस्टेंट कूलिंग तब चाहिए होती है जब हम कहीं बाहर से आ रहे हो या फिर मेहमान ज़्यादा हो या फिर हमें ज़्यादा गर्मी लग रही हो, उस समय इंस्टेंट कूलिंग चाहिए होती है। स्लीप मोड आ गया। स्लीप मोड में क्या होता है, स्लीप मोड में जब आप लगाओगे तो वो क्या करेगा, ऑटोमेटिकली टेम्परेचर को सेंस करेगा कि मेरे को कितना टेम्परेचर चाहिए और कितने टेम्परेचर पे मेरे को रखना चाहिए, क्योंकि रात के समय में आप बार बार तो उठोगे नहीं टेम्परेचर सेट करने के लिए, तो ये क्या करेगा, सेंस करेगा टेम्परेचर को, उसके हिसाब से ये एडजस्ट करेगा टेम्परेचर को, रूम के हीटिंग को, सॉरी। बात करते हैं कॉपर की, तो 100% ग्रूविंग कॉपर आता है। 100% ग्रूविंग कॉपर मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि कॉपर जो होता है ड्यूरेबल होता है, लॉन्ग लास्टिंग होता है और हीट एक्सचेंजर होता है। तो ग्रूविंग के <coughs> सॉरी ग्रूविंग में इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि इसका जो कॉपर होता है अंदर से राउंडिंग टाइप का होता है, यानी जब एयर पास होगी तो वो राउंड करके यानी धीरे धीरे करके आएगी, यानी कूलिंग कॉइल्स पे आपकी कूलिंग अगर रुकेगी और जब ब्लोअर चलेगा तभी तो बेटर ज़्यादा कूलिंग मिलेगी, या फिर अगर प्लेन सरफेस पे कूलिंग चल रही है और कूलिंग पास हो रही है ऐसे ऐसे, तो कूलिंग पाइप ही ठंडी नहीं हो रही तो कूलिंग क्या प्रोवाइड करेगा। तो यहाँ पे ग्रूविंग का यही फायदा है। अब लास्टली मैं बात करूंगा इसकी वारंटी को रिलेटेड लेके। कंपनी इसमें फाइव ईयर की पीसीबी वारंटी देती है एंड टेन ईयर की कंप्रेसर वारंटी देती है और वन ईयर की टोटल देती है। सो, आज मैंने आपको वन टन के 5 स्टार के बारे में बताया है। बेसिक फीचर है बट Mitsubishi बेटर ac है। जो जो बेसिक फीचर थे वो मैंने आपको बता दिए, कूलिंग कैपेसिटी वगैरह या जो छोटे मोटे दो तीन फीचर वो मैंने बता दिए। तो अगर इस मॉडल में अगर कुछ पूछना हो तो आप पूछ सकते हैं, बेझिझक, मैं जवाब पक्का दूंगा। और मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिए। फिर से दोबारा से मैं आपको नई वीडियो लेके आऊँगा। Thank you.